असलाम वालेकुम आप लोग मेरे चैनल में बहुत स्वागत है और मैं आगई उन्हें लेकर के फिस फ्राइ रेसिपी और बिनाने के लिए यहां पर देखे मैंने एक किलो फिस ले लिए है इसे बहुत अच्छे से इसके छिलका हटा करके साफ कर लिए है वस कर लिए है अब यहां पर मसाले यूज़ करेंगे तोरी और लॉसन को पीस लिए हैं और लाल मिर्स पाउडर हल्दी पाउडर और चैनल के बेशन और नमक चलिए इसे मिक्स करते हैं एक चमच नमक एक चमच लाल मिर्स पाउडर आधी चमच हल्दी पाउडर और देर चमच बेशन बेशन इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारे फिस क्रिस्पी हो तो इसे मिक्स करेंगे तो यह देखिए गाइस हमारे फिस में बहुत ही अच्छे से मसाले पूरे मिक्स हो गया है अब चलते हैं पैन की तरफ पैन हमारा हीट हो गया है इसमें रखेंगे ओल व्यूर्ब तो अब यह कूम हो गया है इसमें कि प्रीश को फराई करेंगे अब हमारा ओल ओन गरम हो चुका है अब हम एक एक कर के फ्राइब करेंगे इसमें राकरणें पैन में अभी से हम फ्राइब होने के लिए छोड़ दे रहा है पाच मिनाड तक फिर दूसरे तरफ प्लट कर फकाएगे चलिए गाइज आपके फ्रीज को प्लटते हैं दूसरे साइड भी फ्राइब कर लेते हैं यह देखिए बहुत ही अच्छा से कॉलोर आ गया है यह देखिए गाइज हमारे फीच बहुत ही अच्छा से फ्राइग हो चुका है अब इसे हम निकालें गए तो चलिया आप और हमारे फीच जो है उसे भी फ्राइग कर लेते हैं अपर ते मसाला लगा दे रहें अभी से भी फ्राइग होने के लिए छोड़ दे रहें तो चलिया गाइज हम इन सब फीच को भी कलोट लेते हैं और दूसरे साइड भी फ्राइग करते हैं अब इसे भी पाच मिनट तक छोड़ते हैं दूसरे साइड भी फ्राइग होने के लिए तो हमारा ये भी फीच हो गया है फ्राइग अब इसे भी निकाल लेंगे अब ये फीच को भी हम फ्राइग कर लेंगे अब इसे भी पाच मिनट तक छोड़ देंगे इसलिए आप दूसरे साइड भी फ्राइग कर लेते हैं अब इसे भी फ्राइग हो चिका है बहुत यचा कलोर आ गया है अब इसे भी पाच मिनट तक छोड़ देंगे तो ये देखिए गाएग हमारे सारे फीच हो गया है फ्राइग अब इसे भी निकालेंगे अब लोग भी ट्राइग किजिएगा बहुत यह मीं बहुत इसे बनके ररी होता है अब यह देखिए गाइज हमारे फीच जो है बहुत ही अच्छे से फ्राइग हो चुका है वीडियो बनाने में बहुत मेहनब लगता है गाइज और प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कमें सेयर और साथी साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किजिएगा ठांक्स पूर वाचिंग असलाम अलेकूं